एक दंपति को पहले तो कत्ल के झूठे आरोप में पांच साल की जेल की सजा काटनी पड़ी और अब आंखों में अपने बच्चों से मिलने की आस लिए बाहर निकले तो बच्चे ही गायब हैं। अपने बच्चों की तलाश के लिए इस दंपति ने इलाहाबाद हाईकोर्ट को पत्र लिखा कि किसी तरह उनके कलेजे के टुकड़ों को उनसे मिला दें। इस मामले में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने हत्या के झूठे मुकदमे में पांच साल जेल में बिताने वाले दंपति के अनाथालय को सौंपे गए दो बच्चों के लापता होने के पत्र पर सुओ मोटो संज्ञान लेते हुए राज्य सरकार से स्टेटस रिपोर्ट के साथ जवाब मांगा है। यह आदेश न्यायमूर्ति संजय यादव एवं न्यायमूर्ति जयंत बनर्जी की खंडपीठ ने लुकिंग फॉर जस्टिस नामक जनहित याचिका के आधार पर दिया है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने 1 मार्च के पत्र और अन्य कागजात की प्रति अपर शासकीय अधिवक्ता को देने का निर्देश जारी करते हुए दंपति के बच्चों की तलाश तेज करने को कहा है। जानकारी के मुताबिक वर्ष 2015 में आगरा के एक दंपति को पुलिस ने पांच साल के बच्चे की हत्या के आरोप में जेल भेजा था। जेल भेजे गए दंपति के अपने भी दो बच्चे थे। माँ बाप के जेल चले जाने पर बच्चों की देखभाल करने वाला कोई नहीं बचा तो कोर्ट के आदेश से पांच साल के बेटे और तीन साल की बेटी को अनाथालय भेज दिया गया। जब पांच साल बाद बच्चे की हत्या के मामले में सुनवाई हुई तो अपर सत्र न्यायाधीश आगरा को आरोपी दंपति के खिलाफ कोई साक्ष्य नहीं मिला, इसी आधार पर उन्हें बरी कर दिया गया। कोर्ट ने अपने आदेश में कहा कि विवेचना अधिकारी ने जल्दी जांच की कार्रवाई पूरी करने की वाहवाही लूटने की हड़बड़ी में चार्जशीट दाखिल कर दी और वास्तविक अपराधी को तलाशने की कोशिश भी नहीं की। दंपति के खिलाफ हत्या के आरोप का कोई साक्ष्य नहीं पेश किया गया। पांच साल बाद जेल से दंपति बाहर आए तो उन्होंने अपने मासूम बच्चों की तलाश शुरू की। उनका कहीं पता नहीं चलने पर दंपति ने पुलिस के आला अधिकारियों से गुहार लगाई, मगर किसी ने उनकी गुहार पर ध्यान नहीं दिया। कोई कार्रवाई नहीं होने पर अपने कलेजे के टुकड़ों को पाने के लिए इस दंपति ने हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को पत्र लिखा और कोर्ट ने पत्र पर सुओ मोटो संज्ञान लेकर उसे जनहित याचिका के रूप में दर्ज कर लिया। पुलिसिया लापरवाही के कारण कई निर्दोष लोगों को जेल की सलाखों के पीछे लंबा वक्त बिताना पड़ता है। ऐसा ही एक मामला पिछले दिनों यूपी से भी सामने आया था। यहाँ विष्णु तिवारी नाम के एक बेगुनाह शख्स ने अपनी जिंदगी के 20 साल जेल में एक झूठे रेप केस में बिता दिए थे। जानकारी के मुताबिक एक दलित महिला ने विष्णु तिवारी पर रेप का झूठा केस कर दिया था और पुलिस ने बिना जांच किए अपराधी ठहरा उसे सलाखों के पीछे डाल दिया था। ये कैसी न्याय व्यवस्था है जहां पे दोषी बाहर आजाद खुला घूम रहा है और निर्दोष सलाखों के पीछे कैद है।